कोरोना माहमारी को मात देने के लिए सबी की निगाहे वैक्सिन पर ठीकी है दुन्या के कई देश कोरोना वैक्सिन बनाने में जूटे है रूस ने तो वैक्सिन इजाद भी कर ली है और भारत समय कई देशों में कोविड-19 टिके का ट्रायल अंतिम चरण में चल रहा है माइक्रोसॉफ्ट की रिपोर्टिन में कहा गया है कि बारत, कैनेडा, फ्रांस, दक्षिन, कोडिया और अमिरिका में कोरोना वैक्सिन पर काम कर रहे शोध करता Medical Company और वईग्यानिक रूसी और नौर्थ कोरिया के हैकर्स के निशाने पर है Microsoft ने अपने रिपोर्ट में वैक्सिन पर काम कर रहे लोगों या कमपनियों के नाम के बारे में जानकारी नहीं दी है ये है हैकर्स रिपोर्ट के मताबिक वैक्सिन बनाने वालों पर नजार रखने वाले व्रशन हैकर्स के ग्रूप के नाम Fancy Bear, Zynk Stronium और Centrium है Microsoft ने कहा कि हैकर्स ग्रूप Stronium डिटेल चुराने के लिए फोर्स लोगिंग का इस्तमाल कर रहा है Zynk Group का हैकिंग के लिए फिशिंग अटेक के तरीका अपना रहा है Microsoft का कहना है कि ये हैकर्स लोगों को लगाता संदिक्द मैसेज पेज रहे है इन मैसेजों में जॉब आफर जैसे दावे किया जा रहे है और यूजर्स के इमेल या मोबाइल फोन हैक करने की कोशिश कर रहे है बारत की करीब साथ कंपनिया कोरोना वैक्सिन पर काम कर रही है इस खबर के बारे में अपने विचान नीचे कमेंट बॉक्स में लिक कर बताए वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले साथी कोरोना वैक्सिन से जुड़ी हर खबर सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सबस्क्राइब कर ले